नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel I A S Prep पर। इधर बहुत दिनों से हमारी मुलाकात नहीं हो पाई, कुछ व्यक्तिगत व्यस्तताओं की वजह से हम नहीं मिल पाए और थोड़ी बहुत ये भी बात थी कि पहले R O A R O की डेट निश्चित थी कि पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस नवंबर को एग्ज़ाम होना है। जब वो टल गई तो वही कोर्स उस समय चल रहा था और फिर मैंने सोचा कि अब जब नई डेट आ जाए, रिज़ल्ट आ जाए, तब आपसे मिलूँ। R O A R O मुख्य परीक्षा के लिए बहुत सारी क्वेरीज आ रही हैं और मुझे भी कुछ हेल्प आपकी करनी है। R O A R O का जो एग्ज़ाम है, जिन्होंने प्रारंभिक परीक्षा पास कर ली है उनको अब मुख्य परीक्षा देना है। सबसे पहले तो मैं प्रारंभिक परीक्षा पास करने वालों को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं और मुख्य परीक्षा के लिए उनको अग्रिम शुभकामनाएं देना चाहता हूं। मुख्य परीक्षा का सिलेबस हम पहले भी डिस्कस कर चुके थे, लेकिन आज हम एक बार फिर से आपको बहुत शॉर्ट में सिलेबस बताएंगे, फिर आगे की क्या योजना है और कैसे हमको करना है ये डिस्कस करेंगे। फिर थोड़े थोड़ा हम रोज़ का रोज़ ऐसे डिस्कस करते रहेंगे। इसमें एक पेपर जो जी एस का होता है वो प्रारंभिक परीक्षा की ही तरह होता है। एक सौ बीस प्रश्न होते हैं और एक सौ बीस ही इसके मार्क्स होते हैं। एक सौ बीस क्वेश्चंस एंड एक सौ बीस मार्क्स। तो इसमें तो जैसे प्रारंभिक परीक्षा की आप तैयारी करते हैं वैसे आप तैयारी कीजिए। उसके बाद में इसको भी हम लिख लेते हैं थोड़ा सा छोटा। जी एस एक सौ बीस हो गया, एक सौ बीस मार्क्स और एक सौ बीस ये क्वेश्चंस दोनों इतने ही होते हैं। दूसरे नंबर पर अगर हम बात करें तो एक पेपर होता है सामान्य हिंदी और आलेखन का। तो जो सामान्य हिंदी और आलेखन का पेपर होता है, जिसको जनरल हिंदी एंड ड्राफ्टिंग हम बोल सकते हैं, और उसमें दो पार्ट होते हैं। इसका एक पार्ट वन यानी खंड का होता है और एक खंड खा होता है। पहला जो पार्ट होता है वो हंड्रेड मार्क्स का होता है। ये पेपर जो है लिखित है यानी परंपरागत है, सब्जेक्टिव है, आपको इसमें लिखना होता है। और दूसरा पेपर जो खंड खा होता है उसमें तीस क्वेश्चन हिंदी के पूछे जाते हैं, ऑब्जेक्टिव, और उसको हमको करना होता है। साठ नंबर का ये होता है, ठीक है ना। अब बाकी कितना बचा? अब बाकी बच रहा है एक सौ बीस नंबर। चार सौ नंबर का पूरा होता है ना, तो एस्से का एक सौ बीस नंबर का एक पेपर होता है जिसमें तीन एस्से आपको लिखने होते हैं, चालीस चालीस नंबर के एस्से होते हैं। तो आप देखिए एक सौ बीस ये, सौ नंबर ये यानी कि दो सौ बीस, और साठ नंबर ये यानी कि दो सौ अस्सी, और ये एक सौ बीस, ये टोटल चार सौ नंबर का आपको पेपर करना है मेंस एग्जाम में। और इस चार सौ नंबर में पचहत्तर परसेंट आपका होना चाहिए टारगेट, कम से कम कि पचहत्तर परसेंट आप नंबर पा सकें, और आसानी से इसको पा भी सकते हैं। तो पचहत्तर परसेंट कितना हुआ? तीन सौ। तो चार सौ नंबर में तीन सौ नंबर आपको टारगेट लेके चलना है। ये हमारा हो गया टारगेट जो हमको अचीव करना है मेंस में सिलेक्शन के लिए।
बहुत सारे लोग जो बात कर रहे हैं कि कट ऑफ और अलग अलग कैटेगरी में क्वालिफाई हुआ है, वो सब बातें यहाँ पर नहीं होंगी। यहाँ पर केवल पढ़ाई की बात होगी। बहुत ही जल्दी क्या कट ऑफ गया है वो आयोग की तरफ से जारी कर दिया जाएगा, आप लोग जान जाएंगे, है ना। आर ओ आर ओ का अलग गया है, क्या हुआ है, कैसे हुआ है, सब पता चल जाएगा, उसको यहाँ पर मत पूछिएगा। तो ये तीन सौ नंबर का आपको टारगेट लेके चलना है। जी एस की बात मैं पहले ही बता चुका हूँ कि एक सौ बीस नंबर का वो जो प्रारंभिक परीक्षा का आपका पैटर्न है वो वैसे ही रहेगा, निगेटिव मार्किंग है इसमें, ये भी ध्यान रखिएगा। और हिंदी का जो साठ नंबर का प्रश्न है, तीस प्रश्न है, वो भी निगेटिव मार्किंग के अंतर्गत आएगा। तो जी एस को आप यहाँ पर छोड़ दीजिए, उसमें जो भी करंट अफेयर या जो होगा वो हम बाद में डिस्कस कर लेंगे, कुछ स्पेशल होगा वो आपको हम बता देंगे। पूरा जी एस यहाँ पढ़ाने का कोई मतलब नहीं, सब लोग प्रारंभिक परीक्षा पास करके आए हैं, उनको आइडिया है। यहाँ पे मेन जो हमको मेहनत करनी है वो करनी है, एक तो ये सामान्य हिंदी, जनरल हिंदी और ड्राफ्टिंग के पेपर पर करनी है, जो कि आपका सौ नंबर का है। दूसरा टारगेट लेना है हिंदी का साठ, यानी कि ये टोटल एक सौ साठ नंबर की हिंदी है और यहाँ पर टारगेट आपको लेके चलना चाहिए कम से कम इस सौ में आपको मिल सकते हैं सत्तर नंबर कम से कम मिल सकते हैं अगर अच्छी आप मेहनत करेंगे तो। और यहाँ साठ में साठ आपके आ सकते हैं, पचपन छप्पन रख लीजिए, एक आध क्वेश्चन कभी कभी गलत हो जाते हैं। तो यहाँ पर एक सौ तीस पैंतीस का आप कम से कम टारगेट रखिए हिंदी में, एक सौ साठ में एक सौ तीस पैंतीस। हाँ बिल्कुल, मैं यही बोल रहा हूँ कि जो सेलेक्ट हुए हैं उनको ऐसे मार्क्स मिले हैं तभी वो सेलेक्ट हुए हैं। जी एस में आप अपना पचानवे हंड्रेड का रखिए टारगेट, नब्बे से ऊपर का रखिए, हंड्रेड के लगभग का रखिए, एक सौ बीस में इतना मिल जाएगा अगर सही से आप पढ़ाई करके जाएंगे। लेकिन हिंदी में एक सौ तीस नंबर का आप टारगेट लेके चलिए, सौ नंबर ड्राफ्टिंग और आलेखन, ओ सॉरी सामान्य हिंदी और आलेखन वाले पेपर में, यानी जनरल हिंदी और ड्राफ्टिंग वाले पेपर में, और जो साठ नंबर है वो ऑब्जेक्टिव वाले पेपर में, ठीक है ना। कैसे क्या करना है अभी मैं आपको आगे बता रहा हूँ, कैसा प्रश्न पत्र आता है ये पूरा मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ। पूरा प्रश्न पत्र आपके सामने रखूंगा कि ऐसे ऐसे प्रश्न आते हैं, क्या क्या परिवर्तन भी उसमें होते रहते हैं ये भी। तो एक सौ तीस नंबर ये पाने के लिए हमको करने क्या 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 उपाय करने हैं, तो ये हमको बात यहाँ पर करनी है। ये जो साठ नंबर है इसका भी अनुभव आपके पास है। ये तीस क्वेश्चन होते हैं और तीस क्वेश्चन दो दो नंबर के होते हैं, साठ नंबर। ये जैसे प्रारंभिक परीक्षा में आपने हिंदी का पेपर दिया था वैसे ही पांच टॉपिक हैं, इनका वीडियो जितना है सब पड़ा हुआ है I A S prep पर। उसको अभी मैं क्या कर रहा हूँ, फिर से पढ़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है उसमें पूरा लिंक दे दे रहा हूँ प्लेलिस्ट का, वहाँ पे ओपन करके उसको आप एक बार पढ़ लीजिए, फिर प्रैक्टिस सेट लेके उसको करिए। क्वेश्चन कहीं से पुराने उठाइए, प्रैक्टिस सेट का यहाँ पे मेरा मतलब है कि पुराने जो प्रश्न पत्र पूछे गए हैं उनसे, फिर बाद में मैं एक टेस्ट करा दूंगा और उसमें वो हो जाएगा। अब हम बात करते हैं ये सौ नंबर जो ड्राफ्टिंग का है। ये जो सौ नंबर ड्राफ्टिंग का है, यहाँ पर देखिए खंड एक इसको बोलते हैं और खंड दो में आपका ये आता है ऑब्जेक्टिव वाला जो साठ नंबर का तीस क्वेश्चन है। पहले हम खंड एक की बात करते हैं। देखिए यहाँ पर एक तो सबसे बड़ी बात है कि सभी प्रश्न अनिवार्य होते हैं, इसमें कोई आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा करने का कि एक छोड़ के दूसरा कर देंगे। ढाई घंटे का समय होता है, क्योंकि ये दोनों पेपर एक ही हैं। सामान्य हिंदी का जो ऑब्जेक्टिव पेपर होगा वो खंड खा के तहत ही आता है। जब आप एग्ज़ाम दे रहे होंगे, ढाई घंटा आपका पूरा होने वाला होगा, उसके पहले ही वो पेपर आपको दे दिया जाता है और आप तीस मिनट में उसको करके दे देते हैं। तो ये ढाई घंटे का ये पेपर और आधे घंटे का वो वो अलग मत मानिएगा, बाद में पेपर वो दिया जाता है लेकिन वो साथ में ही होता है। तो ये ढाई घंटे वाला पहले हम देख लेते हैं। इसमें जो पहला प्रश्न पूछा जाता है वो गद्यावतरण आपको दिया जाता है और उसमें तीन प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। यही पैटर्न अभी तक का रहा है जितने भी सालों का, दो हज़ार चौदह का देख लीजिए, दो हज़ार तेरह का देख लीजिए, दो हज़ार दस का देख लीजिए। पहला प्रश्न जो का प्रश्न होता है वो होता है उपयुक्त शीर्षक दीजिए। एक जो गद्यावतरण आपको दिया जाएगा उसमें कहा जाएगा कि इसका उपयुक्त शीर्षक क्या है, टाइटल आपको देना होता है। और दूसरा होता है छः नंबर का प्रश्न, सारांश आपको लिखना होता है, है ना। और तीसरा होता है रेखांकित अंशों की व्याख्या। कभी कभी तीन रेखांकित अंश दिए जाते हैं तो चार चार नंबर के बारह नंबर का ये प्रश्न होता है। और कभी कभी चार रेखांकित अंश दे दिए जाएंगे तो चार आप करेंगे तब बारह नंबर मिलेगा, यानी कि तीन तीन, तो तीन गुणे चार का होता है। कभी तीन प्रश्न चार नंबर, कभी चार प्रश्न तीन नंबर का, कोई इससे इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। कैसे इसको करना है हम आगे बात करेंगे, क्योंकि इसी में सारी बात करेंगे तो बहुत लंबा ही वीडियो हो जाएगा। फिर भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो ये शीर्षक और इसकी बात हो रही है तो शीर्षक देने में कोई बहुत बड़ी कठिनाई नहीं होती है। आप अगर अच्छे से पढ़ेंगे और उसका भाव निकालेंगे और एक सूत्र वाक्य पकड़ेंगे और सूत्र वाक्य जैसे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आप पढ़ते हैं उससे कोई शब्द निकाल कर या ऐसा शब्द आप लिखिए जिससे कि पूरा भाव स्पष्ट हो जाए गद्यावतरण का, तो वो अच्छा शीर्षक होगा। सारांश आप जानते ही हैं कि जो भी आपने पैराग्राफ में पढ़ा है, जो गद्यावतरण पढ़ा है, उसका सार आपको लिखना होता है, ठीक है ना। इसमें हम डिटेल बात कर लेंगे आगे, यहाँ पे टाइम किल करने का कोई वो नहीं है। और रेखांकित अंशों की व्याख्या कैसे करेंगे इसको हम आगे बताएंगे। दूसरा ये है पत्र का सारणी रूप, टेबुलर फॉर्म। ये नंबर बिल्कुल आपके फ्री के होते हैं, ये मान के चलिए फ्री के पंद्रह नंबर आपको दिए जाते हैं। इसमें एक पत्र आपको दिया जाता है और उसका जो टेबुलर फॉर्म आपको लिखना होता है उसका मैंने देखिए यहाँ पे प्रारूप बना दिया है कि कैसे लिखा जाता है। इसमें क्रम या क्रमांक, फिर पत्रांक, दिनांक व स्थान, प्रेषक, प्रेषिती का मतलब जिसको प्राप्त करना है, पाने वाला जो होता है, और विषय वस्तु। तो इसमें जैसे क्रमांक दो एक एक डाल दिया गया, पत्रांक जो पत्र में पड़ा रहता है आप पत्र पढ़ेंगे, फिर दिनांक और स्थान कहाँ से उसको भेजा गया है, कौन प्रेषक है, कौन पाने वाला है, विषय वस्तु क्या है, इसको साठ में यहाँ पे लिख दिया जाता है। पंद्रह नंबर आपको पूरे मिल जाते हैं। इसीलिए तो यहाँ पर सौ में सत्तर मिलेंगे, क्योंकि ये सब ऐसी चीज़ें हैं इसमें। फिर तीसरा प्रश्न मुख्य रूप से ये पत्र लेखन का होता है।
इसमें का खा गा तीन अलग अलग प्रश्न पूछे जाते हैं और ये आठ आठ नंबर के ये प्रश्न होते हैं। चौबीस नंबर का पत्र लेखन अलग से आपका ये आता है और पंद्रह नंबर का टेबुलर फॉर्म, यानी चौबीस और पंद्रह उनतालीस नंबर तो केवल पत्र से रिलेटेड आपको मिल रहे हैं। का प्रश्न होता है उसमें ऐसे कुछ दे दिया जाएगा कि आ, सरकारी पत्र किसे कहते हैं, उसका प्रारूप बताइए। फिर दूसरा दे दिया जाएगा कि अर्ध सरकारी पत्र सरकारी पत्र में अंतर बताइए। फिर तीसरा प्रश्न कोई ऐसा दे दिया जाएगा कि कार्यालय आदेश क्या होता है, उसका प्रारूप बनाकर दिखाइए। कुल मिलाकर जो पत्र वाला सिलेबस है उसी से ये तीनों प्रश्न पूछे जाएंगे। आठ आठ नंबर के प्रश्न होंगे। यहाँ पे आप पूरे नंबर पा सकते हैं, लेकिन पत्र सही से आपको लिखना पड़ेगा। फिर चौथा प्रश्न है, चौथे प्रश्न में ये तीन पार्ट होते हैं। नॉर्मली ये तीन पार्ट करके ही पूछा गया है अभी तक। इसमें पहला होता है कि निम्नलिखित शब्दों के हिंदी रूप लिखिए। आपको अंग्रेजी शब्द दे दिए जाते हैं और अंग्रेजी शब्द का हिंदी रूप पूछा जाता है। जैसे कोई शब्द दे दिया गया, एक बार दो हज़ार चौदह में शायद पूछा गया स्ट्रक्चर, तो स्ट्रक्चर का हिंदी क्या होगा, संरचना, है ना। ऐसे ही एब्रोगेशन पूछा गया था तो इसका होता है निराकरण। तो इस तरह से पांच शब्द आपको दिए जाएंगे, प्रत्येक दो दो नंबर के होंगे और उसका आपको अंग्रेजी का हिंदी लिखना होगा। फिर खा जो है वो निम्नलिखित शब्दों के अंग्रेजी रूप लिखिए, तो हिंदी दे दिया जाएगा। जैसे मुझे याद आ रहा है कि एक चौदह में एक प्रश्न है रोकड़िया, तो उसका होता है कैशियर, तो हिंदी का अंग्रेजी यहाँ लिखने होगा। ऐसे अभिकर्ता का एजेंट, तो ये पाँच पाँच पूछे जाएंगे इसमें और दो दो नंबर के होंगे और दस दस नंबर के ये दो नहीं बीस नंबर का हिंदी से अंग्रेजी और अंग्रेजी से हिंदी मिलाकर आपको मिल जाएगा। थोड़ा सा हम लोग डिस्कस कर लेंगे तो ये आसानी से हमको ये मार्क्स मिल सकते हैं। फिर बात आती है मुहावरा और लोकोक्ति की। पांच मुहावरे और लोकोक्तियाँ पूछे जाते हैं, दस नंबर का ये प्रश्न होता है। और यहाँ पर आप अगर पांचों सही से लिख देंगे उदाहरण सहित, यानी कि मुहावरे का अर्थ जैसे आप पी सी एस मेंस में करते हैं, अन्य परीक्षाओं में भी आपने किया होगा, तो पाँच गुणे दो यानी कि पाँच होते हैं और दो दो नंबर के होते हैं, दस नंबर ये भी आपको मुफ्त में मिल जाएंगे। बस थोड़ा सा आपको मुहावरा लोकोक्ति पढ़ लेना है। यहाँ पे मान लीजिए आपके कुछ गलत भी हो जाए तो आठ नंबर यहाँ पे मिल सकते हैं। पांचवा जो प्रश्न होता है वो कंप्यूटर पर होता है। और पांचवें प्रश्न में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कभी कभी ये प्रश्न पांच प्रश्न छोटे छोटे पूछ लिए जाते हैं दो दो नंबर के, और छोटी छोटी चीज़ें आपको लिखनी होती हैं। और कभी कभी ऐसा होता है जैसे दो हज़ार चौदह में इन्होंने जो पूछा है उसमें दो प्रश्न पूछ लिए पाँच पाँच नंबर के। दो हज़ार चौदह में इन्होंने सॉफ्टवेयर कंप्यूटर को मानव के लिए कैसे उपयोगी बनाता है ऐसा एक प्रश्न पूछा, और एक पूछ लिया कि माइक्रोसॉफ्ट की कार्यप्रणाली का उल्लेख कीजिए। ये थोड़ा सा पाँच नंबर में लिखने का और एक सामान्य व्यक्ति जो कंप्यूटर उतना नहीं जानता लिखने के लिए थोड़ा कठिन था, लेकिन अब पूछा गया था तो लिखना ही था। तो ये दस नंबर का कंप्यूटर पर प्रश्न आता है, कभी दो दो नंबर के पाँच प्रश्न और कभी पाँच पाँच नंबर के दो प्रश्न। खैर जैसा भी आएगा इसको किया करना रहेगा। थोड़ी बहुत डिस्कशन हम इस पर कर लेंगे अच्छे से, जो बहुत वाइड नहीं पढ़ना है, थोड़ी जो बेसिक जानकारी हो जाएगी तो ये पोर्शन भी हमारा हो जाएगा। तो इस तरह से ये सौ नंबर का हमने ये डिस्कस कर लिया। सौ नंबर में यहाँ पे आपका टारगेट कम से कम ये मान के चलिए कि सत्तर नंबर होना चाहिए। अब हम देख लेते हैं वही जो हिंदी का तीस क्वेश्चन आना है साठ नंबर का। तो सामान्य शब्द एवं सामान्य व्याकरण ये इसका टॉपिक होता है और ये ऑब्जेक्टिव है। इसमें विलोम वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, तद्भव तत्सम, विशेष विशेषण ये हैं। बारह नंबर के ये एक एक जो ये टॉपिक हैं ये हैं, और पांच ये टॉपिक हो गए तो साठ नंबर हो गया। छह शब्द पूछे जाएंगे विलोम के, वो बारह दो दो नंबर के होंगे, तो ये बारह हो गया नंबर। और ऐसे ही ये यानी कि तीस प्रश्न टोटल होंगे, छः छः प्रश्न प्रत्येक टॉपिक से, ठीक है ना, और हर प्रश्न दो नंबर का होगा तो ये साठ नंबर आपके हो जाएंगे। इस तरीके से ये है। अब खंड दो पे सारी क्लास पड़ी हुई है, इसमें कुछ पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। इसमें हम लोग टेस्ट करेंगे लास्ट में। मैंने शुरू किया था पढ़ाना, लेकिन मुझे लग रहा है वो रिपीट करने का कोई मतलब नहीं है। इसको मैं नीचे प्लेलिस्ट का लिंक दे दूंगा, वहाँ से ओपन करके उसको देख लीजिएगा, सारे टॉपिक है। फिर इसका टेस्ट मैं करा दूंगा एक एक दो दो, जिससे कि आपका ये तैयार हो जाए और आप इसमें साठ में साठ पा सकें, ठीक है ना। ये तीस क्वेश्चन और साठ नंबर है, ये तीस नंबर नहीं पाना है यहाँ पे, साठ नंबर आपका टारगेट होना चाहिए, ठीक है ना। और इसकी बात जो है इसको हम कर लेते हैं सही से। गद्यावतरण पे कैसे शीर्षक दें, सारांश कैसे लिखें, तीन चार उदाहरण हम आराम से कर लेंगे तो ये आपको समझ में आ जाएगा। टेबुलर फॉर्म हम सही से कर लेंगे, ऐसे पत्र लेखन हम कर ही रहे थे और उसको पूरा कंप्लीट कर लेंगे। ये हिंदी रूप, अंग्रेजी रूप ये पूरा कर लेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट लोकोक्तियाँ, मुहावरे भी कर लेंगे और कंप्यूटर पर कैसे प्रश्न आते हैं उनको भी हम पुराने प्रश्नों को सॉल्व करके कुछ चीज़ें पढ़ लेंगे। ये कैसा रहेगा आप बताइएगा। अब कुछ ना कुछ आपको रोज़ मिलता रहेगा। फिर मिलते हैं नई क्लास के साथ। एस्से की बात अभी हमको करनी है कि एस्से कैसे कवर करना है, उसको अगले वीडियो में करेंगे, क्योंकि सब चीज़ें एक में मिल जाएंगी तो दिक्कत होगी। एस्से पे हम विस्तृत चर्चा करेंगे और अच्छे से एस्से आपको कराएंगे। फिलहाल आपको देखना हो तो प्लेलिस्ट में जाइएगा, एस्से मास्टर की एक प्लेलिस्ट है और उसमें बहुत सारे एस्से पड़े हुए हैं। फिर हम चर्चा करेंगे कैसे लिखा जाए और क्या, फिर से कर तो ज़रूर लेंगे लेकिन उसमें सब पड़ा है, वहाँ पे भी आप देख सकते हैं। Thank you, thank you very much.